अच्छा यहां पर मैंने स्टार्ट यहां से लिया है कि कोई भी लंग्विज होगी उसे प्रोसेस करने के दो लेवल्स होंगे एक है विरिस्पेक्ट तो स्पीच के स्पीच में जो आडियो हम प्रोड्यूस कर रहे हैं जो हम बहु रहे हैं और दूसरा नेचर लेंग्विज जो हम राइट करते हैं अचा अब यहां से नेक्स स्लाइड में एक चीज यह बताईए कि कोई भी आपने जब कंप्यूटर साइंस में प्रॉब्लम सॉल्व करना होता है उसके दो गोल्स होते हैं एक होता है सांटिफिक गोल एक होता है एंगीनिरिंग गोल कोई भी हम काम करते हैं जैसे मैं इसका साइंटिफिक गोल क्या होगा जिसमें आप उसके थेorical concepts के पर फोकस करोगे थेorical concepts पर अनजीनिग गोल का मतलब होता है कि वहां पे आप implementation करते हैं चीज बनाते हैं computer scientist में, computer engineer में, logically यही फर्क होता है, कि जो scientist है, वो theory पे काम का रहोता है, और जो engineer है, वो बनाने पे काम का रहोता है, fair enough, यही चीज़ हमने यहां पही बता हुए है, कि जो हमारे पास NLP, natural language processing, it is a branch of artificial intelligence, यह भी last time किसी ने question किया था, AI कहां पे लाया करता है, बाकी कहां पे करता है, तो AI एक upper form है, यह upper domain है, जिसकी sub domains है, natural language processing, computer vision, audio processing and so on, ठीक है जी, अच्छी नहीं किस, science goal कह है, understand the way language operates, science goal कह है, कि इसमें theoretical aspects हम देखेंगे, कि जो हम language बोलते हैं या लिखते हैं, वो कैसे operate करती है, उसके background में क्या चीज़े हो रही होती है, और engineering goal हमारे पास कह है, कि we want to build systems, that analyze and generate language, यानि कि हमने क्या करना है, हमने ऐसे code लिखने हैं, जिनकी मदद से हम, जो चीज़ें बोली जा रही हैं या लिखी जा रही हैं, उनको understand कर सके हैं, second level पे कह है, जैसे हम theory of automata में भी focus करेंगे, कि हमारे पाँ, अगर words हैं तो उनसे sentences बनाएं, sentences हैं तो उनसे paragraph बनाएं, language को generate करें, similarly reduce the man-machine gap, यह ultimate aim है, AI का भी, artificial intelligence का भी, अगर आपसे कोई पूछे यार कि artificial intelligence का ultimate goal क्या है, क्या answer है, इसका यह आपको याद है कि उसकी क्या example पढ़ी है आपने ना, Turing test नाम किसी को याद है, Turing test, पाता है Turing test क्या होता है, BSC में जो fresh थोड़ा सा जिसने पढ़ाओ, Turing test क्या होता है, AI के अंदर यार दूसरी तीसरे लेक्षे पर बढ़ाते हैं, concept Turing test क्या होता है, simple होता है, Turing test यह है, ठीक है, और एक बंदा है, ठीक है जी, एक बंदा आता है, let's say professor level का, वह के question करना शुरू करता है, computer से पूछता है, इंसान से पूछता है, तो ऐसा computer, जो यह साबित कर दे, जो यह साबित कर दे, कि वो इंसान से बहतर है, intelligence में, वो Turing test को pass करेगा, यह असान लफ़ों में समझाए है, समझाएगे, इसकी figure भी शाहद आगे भी कहीं पर है, यहाँ पर, लेकिन असान लफ़ों में यह है, Turing test के है, कि ऐसा computer, जो इंसान की जहनियत के करीब तरीन हो, वो Turing test है, ठीक हो गया, कौन से computers हैं जिन्होंने इंसान को हराया भी अभी तक, कुछ नाम शाह माते हैं, कोई देखते हैं, literature structure के नहीं, MS लेवल के बच्चे हो यार, कौन से computers हैं जिन्होंने हराया, यह कौन सी domains हैं जिनमें computer इंसान से बहतर है, सुफिया रोबोट है, सुफिया रोबोट, जी, gaming, बिल्कुल ऐसे, इन्होंने पहली जो बात किये, gaming में, gaming के अंदर सबसे मशूर कौन सी गेम है, जो बहुत अधा हिट वी थी, alpha go, बिल्कुल ऐसे, क्या है, go game क्या है, एक किसम गया समय लें, draft नहीं जो हम खेलते हैं, draft का सबता है, यह चैस को समझने चले, इसका एक बहतर वरियन, सिंपल लफजों में यह, कि चैस के अंदर, let's say, अगर 400 moves हैं, तो उसमें 4000 moves है, ठीक है, Chinese game है, basically, उसको computer नहराया, chess बड़ी common है, काफी अरसे से, मेरा खाला, 20 साल से खेली जा रही है, computer खेह रहा है, कभी जीता है, कभी हराता है, लेकिन games एक अच्छा, gaming जो है वो एक अच्छा है, और इसके लावा, safe city के काफी शहजादे बैठे होंगे, हर class में होते हैं, और हमेशा कहा जाता है, safe city जो है, उन्होंने automate कर दी है, अब अगर camera surveillance लगी हुई है, और human surveillance दे रहा है, कौन सा बेतर होगा, जी, नहीं, यह subjective होगा, वैसे ऐसा नहीं है, depend करेगा, लेकिन चलें इस तरह कर लें, कि जो camera होगा, वो never tiring होगा, यानि कि दिन राथ एक ही angle से देखता रहेगा, ऐसे ना, बिचार है इंसान तो 2 गंटे बाद ठक जाएगा, ऐसी है, इसी तरह और कौन सी चीज होगी? self driven cars आ रही है, बिल्कुल ऐसे ही, आजकल सबसे hot topic चल रहा है, agreed ऐसे है, अच्छे, एक covid के दिनों में बहुत hot topic चला है, जिसे कहते है chatbots, क्योंकि मैं उस तरफ जाना चाहरा हूँ जो इससे link दो, chatbots, कितने लोगों पता है chatbots का, क्या होता है? किसी ने देखे हो, chatbots देखे हैं, क्या होते हैं, कि आप किसी website पर गए और वहाँ पर एक आपको ना, automatic bot होता है, उसे chatbots भी कह लें या bot होता है, वो आपको welcome करता है, क्या question है आपका, क्या आप अपने question write करते हो, और दूसरे side पर इंसान नहीं बैठा होता है, automatic computer कर रहा ह है, तो इस दफा अगर किसी ने report देखी हो, जो different reports आती है, industry के relevant, पिछले 6 महीने के सबसे बड़ी product chatbot रही है, चाहे वो English में है, उर्दू में तो बचारे पता नी बनती है कि नी बनती है, लेकिन chatbots बहुत जाता रही हैं, different languages में, ठीक हो गया, in any case, in any case, वापस हम आते है, कि सारी effort जो हो रही है, AI की simple जो सबसे बड़ी application है, वो यह है कि man machine gap को reduce किया जाए, ठीक है न, पर अच्छी चीज़ बता है कि अभी तक हम reduce कर रहे हैं, improve नहीं कर रहे हैं, improve machines over man कहीं पे नहीं लिखा होगा, यानि कि AI का ultimate aim यह नहीं है, कि इनसानों से बहतर हो जाए, अभी फिल हाल यह है कि gap को कम किया जाए, ठीक है, अच्छी यह tuning test की, मैंने एक example या figure भी net से उठा कर डाल दी थी, छोटी से, वो यह है कि आपके पस एक test conductor है, यह machine है, यह human है, और दर्म्यान में एक पर्द है, यानि कि इसको नहीं पता कि यह human है या वो है, वो मुक्तलिफ questions करत है, अब यहां पर भी a question बड़ा जरूरी होगा, वो क्या होगा, जो questions है, वो किसी domain में होने चाहिए, अगर मैं यहां पर theory of competition पढ़ाने हूँ, और मैं भाही से question करता हूँ, deep learning है, मैं गयता हूँ, different architectures के है, machine running के अंदर support vector machine क्या होती है, and so on, तो वो हसकी रहेगा, बच्छ and the test conductor find out which is the machine and which is the human, ठीक हो गया, अच्छा, यह एक मैंने यहां पर लिखा, inspired Elisa, यह नाम सुना है किसी नहीं, इसको भी Sophia अभी वाली पता है, Elisa का नहीं पता, Elisa का किसी को नहीं पता, अली भई, यार यही पढ़ के हो सारे यार, basic chapters है सारे है, जी, Amazon का, Amazon के Elisa, यह मुझे नहीं पता, Amazon के पास है, किसके पास है, लेकिन यहां पर बुक अला concept देता हूं, यह 70's का एक chatbot है, basically, ठीक है, और यह मैं जोड किसी से रहा हूं, जैसे मैंने अभी कहा था, कि अगर आपने किसी चीज में मशीन को हराना है, या मशीन ने आपको हरान है, that would be domain specific, ऐसे है ना, जैसे अगर एक बचा safe city में काम कार रहा है, या एक बचा theory पढ़ा रहा है, इधर खड़ा होके, तो वो दोनों compatible नहीं है, ऐसे है, एक बचा software उसमें Java पे काम कार रहा है, एक .NET पे कार रहा है, और एक camera देख रहा है, बैठके, तो मुकाबला एक domain मे हो सकता है, अलग चीज़ों में नहीं हो सकता, agreed है ना, ऐसे है ना, ऐसे है, domain की पास समझाती है आपको, तो इसलिए मैं इसको जोड़ हूँ, कि जो chatbots शुरू है, ELISA जो है, first chatbots में से है यह ना, यह कि जाता मुझे था Microsoft का है, भाई Amazon का कह रहे हैं, मुझे सही आदी है, वो तो बिटा वही है ना, मैं दुबार रपसात हो, concepts पे हैं, वो तो अब Sophia का एक robot है, Saudiya के पास है, Dubai के पास कोई और होगा, हमारे पास भी एक robot है, हमने भी चाहना से खरीदा हुआ है, तो वो रबोट से फिर अलग कानी शुरू हो जागी, अभी concept पे बात करते हैं, ELISA एक जी क्या चीज़ समझाते है, यह ELISA क्या होंगे उपर लिखा नहीं है, वैस पर लिखा हुआ है, हाँ, psychotherapist clear लिखा हुआ है, इसका मतलब यह है कि अगर आप इसे दवाई कोगे, दवाई नहीं देगा यह, ऐसे ना, यह फिजिक, जो psychology के relevant problems हैं, उनकी discussion करेगा, सिरफ दवाई नहीं देगा, ऐसी है, अच्छा इसी तरह न यह था कि जब मार्स पर यह लोग गए थे, यूएस वाले, और जब डेटा उक्लेकर करके लेकर आया थे, उसके बारे में उन्हें एक चैटबाट बनाया था, यह भी early 80's की बाहत है, तो वह वहां के बारे में बड़ा specifically questions answer देता था, मार्स के बारे में, जो मार्स से आ रहा जाता है, तो मैंने इसलिए उसकी example दे दिए, fair enough, ठीक है जी, अच्छा जी, यह वर्ड आप मैंसे कुछ को फिर अगें याद होगा, लेकिन अक सरीयत फिर यह कहीगी नहीं, ambiguity, what is meaning of ambiguity, ठीक है, ambiguous का मतलब होता है, कि ऐसी चीज जिसके multiple मानी हो, ठीक है न, यानि कि मैं को वर example, यानि वह तो ambiguity नहीं होगी नहीं यार, वह तो आपको समझी नहीं, नहीं वह ambiguity नहीं होती, ambiguity और चीज होती है, कोई example दे है, चल्ले, लोने code definition करती है, वैसे मेरे जहन में यह नहीं थी, इसके एक अच्छी example है, जैसे मैं word बोलता हूँ, bank, bank, b-a-n-k, bank, क्या मतलब होता ह जी, जी, मेरे लिहाँ से बैंक के तीन माने होते हैं, शहदी दर example भी दी होगी, मेरे लिहाँ से क्या बुक के लिहाँ से, bank का एक मतलब वही जो हम सब को पता है, जिसमें पैसे रखते हैं, हम सब का interest है, at least हमारा, दूसरा bank कौन सा होता है, जहाँ पे आप में से कुछ का, अभी आप classes में आ रहे हो ना, सारे excited हो के, एक वक्त रहेगा, एक वक्त रहेगा, जब आप banking करना शुरू करोगे, no, not bank, bank, bank is different, bank को दूर करने के लिए banking करते है, banking का मतलब होता है, सहारा, ठीक है, सहारा, जैसे लेट से जी, अली बही ने क्लास में नी आना, आपको कह मेरी आजी लगाती है, तो इन्होंने bank करना शुरू कर दिया, ठीक है, सहारा इसे कहते है, proxy कहले है, जो भी कहले है, ठीक है, तो ये एक किसम का ambiguity है, ठीक हो गया, तो ये ambiguity के एक चोटी से example है, अच्छा, यहाँ पर लिखा है, the crux of the problem, इसका का मतलब होगा, जिसको हम solve करना चाहेंगे, जिस पर major focus हमारा होगा, ठीक है, simple है, अभी काफी सारी simple हैंगी, अच्छा, यहाँ पर मैंने कुछ लिखा है, यह major है, जो आज पढ़ाना भी है, जो थोड़ा सा आपने याद भी रख रहा है, stages of language processing, और यह फिर हमने साथ जो हैना, इसकी different stages बताई हैं, ठीक हो गया, जैसे मैं जो आज सारी तक्रीर कर रहा हूँ अभी, अगर यह मैं computer में save करता जाऊं, और फिर मैं अपने audio processor लगाऊं, NLP processor लगाऊं, तो वो इन सारे steps को करके, end में answer देश के, ठीक हो गया, यह फिर चीज है, अच्छा, क्योंके अभी हम theory of automata में हैं, और हमने चीजों को जादा इस तवज़ों से देखना है कि understand के साथ साथ, complexity पर focus करना है, जो मैंने वहाँ पर भी class में बोला था, कि हमारा focus किया है कि problem solve हो सकता है या नहीं, ठीक है, कैसे होना है, वो एक हद तक है, कैसे होना है, लेकिन हो भी सकता है कि नहीं, और कितना वो complex है, तो अभी के भी lecture में मैंने कुछ examples बताई है, and then I have focus on complexity, या problems, ठीक है जी, fair enough, चले, यहां तक किसी को कोई question discussion है तो भी पूछ ले, बिल्कुल असान सा रखा हुए है, ताके सब को समझाए, लेकिन still कोई question है, पूछा जा सकता है, कोई linkage में question है, किसी तरह का तो आप पूछ लो भी ना, ठीक है जी, चलाएं, जी पहला वर्ड लिखा है phonetics, क्या मतलब होगा phonetics का, बिल्कुल है से, यह मैंने दो वर्ड लिखे हैं यहाँ पे ना, जब हम बच्चे को सिखाते हैं या अगर class school में जो बच्चे को लिखाते हैं, तो हम लोग खार इसकी वीडियो भी बनाते हैं, उसमें हम sounds बोलना सिखाते हैं, words की ना, जैसे ए है तो उसे ए भी कह सकते हैं, आ भी कह सकते हैं फॉनिम जो मैंने वर्ड यहाँ पे लिखा है, आप यह समझा लें, कि बिल्कुल basic unit of speech जो है उसे फॉनिम कहते हैं, basic unit of speech, ठीक है, a जो है वो फॉनिम नहीं है, लेकिन जैसे वो बोला जा रहा है, जैसे a करते हैं, a करते हैं, apple करते हैं, तो उसमें जो a बनता है sound, वो फॉ करना है, बोलना कहते है, make sense, यह definition समझाती है, good हो गया, अच्छा, अब यहाँ पर बस मैंने definition देखे कैसे करना है, इस पर नहीं गया, जैसे मैंने अभी कहा था, कि मैं complexity या problems पर बात कर लूँगा, ठीक है, लाम अलागर computer ने एक phonetic engine बनाना है, जो phonemes को identify कर सेगे, तो what would be the challenges it will be facing, ठीक है, ठीक है, पर प्रॉब्लम के है, homophones, homo का मतलब क्या होता है, एक जैसे, एक, homo का मतलब होता है, तो homophones का मतलब क्या है, ऐसे phonemes, जिनकी sound एक हो, homophones, phonics, sorry, phonemes, which have the same sound, सम्झा रही है, ठीक हो गया, example के है उसकी, जैसे अभी मैंने भी दी, यह बच्छों उने का, बैंक है, बैंक finance भी हो सकता है, रिवर भी हो सकता है, कैसे समझाएगी यहार क्या बोला था हमने, ठीक होगे, जी होमोफोन है, सेकिंड है, near homophones, near homophones, near homophones, near homophones का क्या मतलब है, बिल्कुल, अच्छा, इसमें थोड़ा सा यहां पर जो example हमने दीए, वो यह है, तो यह near homophones है, homophones नहीं है, homophones वह हैं, जिनके spelling भी एक है, sound भी एक है, near homophones का क्रीब तरी नहीं है, make sense, अच्छा जी word boundary, यह काफी important है word boundary, यह उर्दू की example यहां पर दे दी, word boundary का मतलब कहा है, कहां पर जो आप चीज़ बोल रहे हो, उसमें word कहां पर खतम हो रहा है, कहां पर खतम हो रहा है, जैसे, आज आएंगे, आज आएंगे, या आज आएंगे, ठीक है यह उर्दू में यह लिख दिया, यह पहले आज आएंगे, सोरी, विलकम और आज आएंगे, विलकम लेटर या जब भी होगा, समय आ रही है, तो क्या है, homophones, near homophones, world boundary, यह basic problem है, fan is boundary, phrase का क्या मतलब होता है, phrase का क्या मतलब होता है, छोटा sentence basically, sentence वो होता है, जो grammatically हरतना से correct हो, grammatically correct sentence को छोटे words में describe करना phrase होता है, ठीक है, सही है, जैसे, let's say, get up, get up is not a sentence, यह simple phrase है, ठीक है, इस तरह मैं कहता हूँ, explain, simple कहता हो explain, यह भी phrase है, quickly explain, यह भी फ्रेज है, ठीक हो क्या, अगर इसका sentence बनाना हो तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे बोलना पड़ेगा पूरा sentence के, I request you to get up and explain this concept, यह sentence है, simple क्या कह सकते हैं, यह get up, explain, यह phrases होते हैं, इननी के sentence हैं, यह phrase है, उनकी boundary होगी, इसे परने जरा इसमें क्या phrase boundaries बनेंगे जो explain करना चाहिए, वो हाथ खड़ा करें, उससे बुलवा लेंगे, बॉंडी, बॉंडी बॉंडी बताने हैं बिटा, देखो, जैसे मैं कहते हो, AI students are specially exhausted, ठीक है, अब क्या यहाँ पर boundary बन सकते हैं, बॉंडी का मतलब है कि कॉमा, semi-colon, colon, full stop, क्या डाला जा सकता है, ठीक हो गया, अच्छा, especially, exhausted to attend as such seminars, आप क्या, exhausted के बाद कॉमा लगना चाहिए, to attend के बाद लगना चाहिए, यह दो आगी न, phrase boundary के चाहिए, ऐसी ही सर, as such seminars are integral to one's post-graduate education, कहां कहां पर semi-colon या boundary बन सकते हैं, कितने sentence तोड़े जा सकते हैं, कितने phrases में तोड़ा जा सकता है, जी, meaning change हो रहा है, बिल्कुल ऐसे, agreed, समझागी, explain करूँ, बना के, और हजारों example हो सकती हैं, ऐसे हैं, लेकिन यहां पर यह बताईए, कि एक example ही होगी, कि आपने जरूर seminar लेना है, ताकि आपको फायदा हो, एक यह बता रहे नहीं, यार exhaust ह हो गया है, हम नहीं पढ़ना चाहते हैं, ठीक हो गया, and so on, कोई मुखली माने है, साय ने लिखा disfluency, disfluency क्या होती है, हम सब में होती है, अभी मैं English बोलू हूँ अगर, तो मेरे फिर words उस तरह नहीं होंगे, जैसे उर्दू में चाह रहे हैं, even उर्दू में भी नहीं होते है, ऐसी है ना, even पंजाबी भी बोल लें, जो मदर टांग होगी, तब भी सही नहीं बोल पाएंगे, रुक रुक होता है, ऐसी है ना, यह disfluency होती है, कि जब आप बोल रहे हो, disfluency आती है, अच्छा, अब मैं दुबारा जोड़ता हूँ इन चाहरों को, यह हमने क्यों बत जी, हाँ बिटा बता सकते हो, क्या आप बात की इस पर, मैं चाहिए रहों, देखो, मैंने बिल्कुल असान रखा है, और खौाहिश कहा है कि सोने की option ना हो हमारे पास, जी, हमने simple इसको फिर दुबार करता हूँ conclude, हम simple यह देख रहे हैं कि जब हम audio कुछ बोलते हैं, तो हम क्या deliver करते हैं, और अगर computer ने उसे convert करना है, automate करना है, ठीक है, तो उसे क्या दुश्वारियां पेश आएंगे, या दूसे लफजों में, यह जो हमने यहाँ पर word यूज कि हमोफोन ना हो, तो हम simple computer को कहेंगे, यह बैंक का मतलब होता है, जहां पर पैसे जमा करवाते हैं, disolency नहीं है, तो computer का का काम असान हो गया, phrase boundary नहीं है, word boundary नहीं है, near homophones नहीं है, तो बड़ा असान सी life है computer के लिए, लेकिन क्योंके यह सब कुछ होता है, तो इसलिए it is a very very challenging problem, लोगों की पीडियां भी इसके अंदर, हर पापी के अंदर लोगों ने पीडियां कियोंगी, फिर भी unsolved problems है, ठीक हो गया जी, समझाती है वाली बात, चलें, good हो गया, जी, जी, बिलकुल हो सकते है, वो भी हो सकते है, वो भी अभी आजेंगे, कहां पर होता है, वैसे हो सकता है, agreed, जी, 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 देखें, डिस्फुलेंसी भी ना, multiple types की होगी, multiple types होगी, जो गोरे की होगी, वो different होगी, आप लोगों के different होगी, कोई रुक्ये बोलता है, ऐसी है ना, तो डिस्फुलेंसी का कोई भी word हो सकता है, अच्छा, अब दूसी बात यह है, देखें, अब वापस आता हूँ, एक और असान चीज यहाँ पे ना, भाई न अच्छा question गिया, जुरूरी नहीं है कि वो चीज़ें जो computer understanding करता, ये कुछ examples दी गई हैं, जो आपको समझ आ सके हैं, हो सकता है computer ये सारी बाते कर लेता हो, और अक्सर program अब कर लेते हैं, हमारे पास इस बैंक को उसने cover कर भी लिया, तो में भी और homophone आ जाएं, आ सकते हैं ना, for example, और कौन सा हो सकता है, fair हो सकता है, बिल्कुल ऐसे है, और कौन से हो सकता है, ऐसे कई word होंगे जो, दोनों चीज़े होंगी ना, noun भी होंगे, verb भी होंगे, इसमें भी काफी example और भी आएंगे लेकिन स्टिल, समझा रही है ना मेरी बात, कि ये continuous effort रहेगी, जी, नहीं, नहीं, slang इसमें नहीं आएंगे, मैं बताता हूं भी काएंगे, ठीक है जी, कलिया रहे है वाली बात, अच्छा, अगले पर चलते हैं फिर, और इनका question क्या दो, चलने ठीक, उदूरी आज़ेगा, देख लेते हैं, फिर end में फिर questions कर लेंगे, अच्छा, ये हमने बात जो पहली की थी, ये phonetics की थी, जिसको phonology भी हम कहते हैं, यहाँ पर दूसरा word है morphology, phonetics या phonology थी, वो सारी थी, हमारे पास बोलने की जबान, और morphology है, इसका जो keyword है, उसे कहते है, morpheme, ये basic unit of writing है, phoneme क्या था, basic unit of speech, morpheme क्या है, basic unit of write, जब आप कुछ चीज लिखते हो, तो उसका basic unit क्या है, that is called morpheme, ठीक है जी, चला, अब सेट अब इधर ही देखते हैं, पहले, यहाँ पर क्या लिखा है, फिर बात कर लेंगे, पहले चीज़ यहाँ पर लिखी है, जी, morphology is word formulation, rules from its root words, यानि कि जो root words हैं, वहाँ से कौन से words बने हैं, ठीक है जी, जैसे for example, मैं कहता हूँ, form, form, ये एक root word है, अब इससे कौन से word बन सकते हैं, farmer, farmer भी हो सकता है, बिलकुल, formulation हो सकती है, formalism हो सकती है, farms हो सकते है, formula हो सकता है, ये बाद समझा रही है, अब ये कह है, कि रूट वर्ड एक है, और उसके multiple है, कुछ examples यहां पे दिए है, सबसे असान example nouns की है, nouns में क्यों होता है, nouns के दिए boy है, उसका प्रूरा जो है, वो boys हो गया, अच्छा इसी तरह gender marking, gender marking क्या है, कि नसीम जो है, मेल फीमेल का भी हो सकता है पहले, और अगर नसीम के साथ कुछ भी add कर दें, जैसे नसीमा एड कर दें, आपको, जैसे sit, set, sit ही होता है, इधर कौन से लिख हो है, stretch, stretch हो हो गया, and so on, समझ सकते हो, go and go on, तो यह words है हमारे पास, अगली चीज़ लखी हुए, aspect, aspect का क्या मतलब होता है, verb में कौन पढ़ाता भी होगा, aspect का क्या मतलब होता है, progressive होता है basically, aspect का मतलब होता है, time में आप क्या कर हो, जैसे, I was doing this, या I did this, या aspect है, temporal information या time की information लगाना verb के साथ, वो aspect होता है, time information लगाना, कि I was delivering a lecture, अभी जो मैं हूँ न, अगर कोई जा कि कहता हूँ, या दूसरा क्या कह सकता है, I delivered a lecture, ठीक है, अब दोनों एक ही चीज़ हैं वैसे logically, लेकिन मैं किसको कहूँगा I delivered a lecture, किसको कहूँगा I was delivering a lecture, अब अगर बीवी phone करें, बीवी phone अगर करती है, तो मै मुबायल उठाओंगा, न, बाहर जागा उसे कहूँगा I was delivering a lecture, ऐसे ही सर, और दूसरे case में क्या होगा, I delivered a lecture, कि मैंने एक lecture deliver कर दिया, मैडम शाय जे को जा कर बता देंगे, कि जी आजरी लागी, अगर वो पूछते हैं कि कहा थे, ठीक है तो यह फरक है, अश्पेक्ट मे modality, modality, modality होती है कि वर्प को बियान कैसे किया जाए, जैसे for example, सारी example इदर ही आ रहे है, नुमान सब बैठे है, मैंने कहते हैं, तो इनको मैं ऐसे कहूँगा, ऐसे न, और अगर, मैं भी थोड़ी इज़त से मैंने कहना हो, यह खाना खा लीजिए, यह modality alerts है, जो इनकी wife कह आप कही बात भी समझ आगी कि वर्प के अंदर क्या problem होंगे, modality होंगी, एक ही चीज मुक्तली word से आ रही है, इसी तरह aspect आ गया और tense की आ गया, अच्छा जी, यहां पर लिखा है first crucial step in NLP, क्यों, क्योंकि text processing का यह crucial step है, जो phonetics है या phonology है, वो audio के लिहाद से थी, audio map convert कर चु क्यों है, लेकिं still languages with rich morphology have the advantage of easy processing, इसका मतलब समझ आता ही है, कि अगर morphology की sport होगी, तो computer की life असान होनी चाहिए, make sense, चीक हो गया, अच्छा जी, अब यह morphology हम करते कैसे है, यह मैंने वैसे theory of computation से जोडने के लिए, लिखा है यहां पर, कि अगर आपने morphology बनानी है, तो आप कि वो simple हमारे पास machines बनी हैं, जिनके अंदर states and nodes है, चीक है, इसका मतलब किया है, मैं इदर एक बनाने की कोशिश भी कर लेता हूँ, let's say, मेरे पास एक basic node है, यहां पर, जिस पे लिखा है, FORM form, agreed, ऐसी है न, हम मैं यहां पर करता हूँ कि यह जो form है, यह तो यह बन सकता है, S लग सकता है, forms, agreed, उस केस में क्या करूंगा, कि यहां पर मैं लिख दूँगा, पलूर, PL, PLU, या वटेवल, लूर, यह form का, अगर पलूर, बनाए तो वो, forms बन जाता, agreed, ऐसी है, अच्छा, इसी तरह मैं यहां पर लिख दूँगा, form का, मैं कहता हूँ, formation, formation, अब यहां पर मैं लिख दूँगा, मैं यहां पर लिख दूँगा, adjective लेट से, कि अगर form का adjective बनाए तो वो, formation बन जाता है, ठीक हो क्या, अच्छा, इसी तरह अगर form से बना सकते हैं, और भी बहुत वर्ड हो सकते हैं, मैं कहता हूँ, inform, inform का मैं क्या कह सकता हूँ, इस प सब fix जो होते थे, post fix होते थे, वो चीज़े add करता जा रहा हूँ, तो अब यह कैसे, finished machine के अंदर कैसे हो रहा है, क्योंकि finished machine is nothing, but, combination of states with nodes, ठीक है, states क्या होती है, उनकी end result क्या है, जैसे form, forms बना या formation बनी, या formula बना, और कौन सा operator पर form क्या, that is under node, ठीक है, ठीक है, ठीक है, नहीं, प्रोबिल्टी यह और चीज़ होती है, प्रोबिल्टी जो है न, again solve करने का तरीक है, प्रोबिल्टी जो है न, वो solve करने का तरीक है, कि अब इससे मुराद कहे है, कि मैं यहाँ पर एगर 1-0 लगा रहा हूँ, तो वो binary जा रहा है, यह possibilities है, प्रोबिल्टी नहीं, ठ सान ही है, अच्छा जी, यह थोड़ा इंटरस्टेंगा, अब lexical analysis, अब मैं तुबार रपीट करता हूँ, हम कहाँ पर खड़े है, कि हमारे पास कुछ written text आया है, हम उसे understand कर रहे है, और उसमें हम उसको morphological analysis कर चुके है, ठीक है, अब हमने करना है lexical analysis, ठीक है, इसका जो basic lexicon, ठीक है, lexicon, अच्छा, यह जो है न, यह है, एक किसम की morpheme ही, या morphology का advanced form, लेकिन इसके आप क्या कर रहे हो, जो word है, उसके साथ आप उसकी dictionary attach कर रहे हो, word को, dictionary में convert कर रहे हो, for example, यहीं से example अब उठा लेता हूँ, यहाँ पर example दिये dog की, तो आप dog का dictionary क्या होगी, सबसे साथ dictionary के पहली definition यह होगी, dog जो है वो noun है, agreed ऐसी है न, तो क्या सिर्फ उसकी property सिर्फ यह dictionary wise definition noun है, नहीं, उसकी कुछ यह भी properties है, जैसे dog जो है noun है, ठीक हो गया, वो क्या करता है, अगर उसे plural में convert करना है तो, s attach होता है, ठीक है, यह मैं भी बताउँग, आगे भी कह unmoving कह लें, इस तरह कह लें, animate का मतलब क्या है, जो animation भी होते हैं, जो हमारे cartoons होते है, उनका क्या मतलब होता है, living, यानि कि screen पर living लोग ना, वो animations होती है, तो यह वह animate है, चार टांगे है, ऐसी है, four-legged है, और उसके बाद कार्मी वो हो रहा है, गोश वोश खा जाता है, ऐस ही होता है, तो lexical क्या होगा, कि lexicon क्या बना dog का, dog और उसके साथ उसकी set of properties, ठीक हो गया, अच्छा जी, यहाँ पर challenge लिखा हो है, lexical और word versus disambiguation, इस पर मैं भी आता हूँ, यहाँ पर कुछ इसकी properties के ना, फेदा के नाम भी दिये हो है, noun के है, उसकी lexical property, कि उसकी property क्य है, कि अगर उसके साथ ऐसे लगता है, ruler के लिए, अगर उसने को और shape change करनी है, जैसे infix, suffix में लेके जाना है, तो कौन सी चीज लगेगी, word क्या लगेगा, ठीक हो गया, जैसे dog है, तो dodgy हो सकता है, होता है na, doggy हो सकता है, whatever, जो भी word हो सकता है, वो देखे जा सकता है, animate कि उसकी semantic property है, semantic का मतलब क्या होता है, उसके मानी define करती है, ठीक हो गया, अच्छा, इसी तरह ये सारी semantic properties है, क्योंकि उसके मानी describe करना चाह रहे है, semantic का मतलब क्या होता है, जो मानी, जो एक चीज को दूसरे से differentiate कर सके, ऐसी है ना, कि अगर आपने dog को, let's say, इंसान तो बुनास होगा, कहो, ठीक है ना, कटे जिनको कहते हैं, वो, सबसी सबसी खा लेंगे, ठीक होगा, चलना जी, अच्छा, आप यहाँ पर word लिखा, lexical or word sense disimmigration, इसी slide को मैंने आगे चोड़ा हूए, कि dog अगर word के तोर पर यूज करें तो क्या होगा, या dog का कोई और मानी भी होता है, इनसान के लिए भी का जाता है word, वो देख लेते हैं, तो आज आ सकते हैं कि नहीं, अच्छा, मैंने यहाँ पर word लिखा था, या lexical disembiguation, word जो हमने यूज किया था, again इसके भी multiple disembiguation हो सकती है, पहली यहाँ पर लिखी है, part of speech disembiguation, part of speech भी मैंने last time define किया था, part of speech का मतलब क्या होता है, कि जो हमारे पास words है, sentence के अंदर, उनके साथ, उनका, क्या लगाना, grammatical formula लगाना, कि noun है, subject है, verb है, object है, यह part of speech था हमारे, ठीक है, ना last time किया था न, यह भी define, यह वही चीजी में explain करने लगाँ, dog can be a noun, dog can be a verb, ठीक है, noun का मतलब तो वही animal है, verb का मतलब क्या होता है, कि किसी चीज़ को follow किया जाए न, बहुत ज़्यादा closely, उसे भी dog कहते है, यहाँ पर लिखा भी हो वैसे, और dictionary से उठाया मानिए, कि dog is a verb to pursue, या to follow closely, ठीक हो गया, अच्छा, अब यहाँ पर एक और, यह तो हमने बता दिया, कि noun और verb में simple difference है, यह तो बड़ा असान हो गया, इस इतना कोई और word आप बता सकते हैं, जो noun भी होता हो, verb भी होता हो, जो noun भी और verb भी हो, जी, अभी अभी छोड़ें, अभी ऐसा बता हैं, जो noun भी और verb दोनों हो, कोई word, बताने हैं यह आपने सोच के, जी, खाना खाना बिल्कु ठीक हैं, और, बताएं बताएं जल्दी जल्दी, सोचें, अंग्रेजी, उर्दू, पंजाबी, जो मरजी में बता दें, पश्टों में ना बताएं यह बस, तांग बैठा नेक, जी, और बताएं, या, गूगल जिन्दा पाद है, आजकल जल्दी से बंदा डूड़ लेता है, अगर नहीं समझाती तो, लेकिन वैसे सोचें, जी, अच्छा, वेरी गुड़ यह तो और अच्छा है, जी, पले, ऐसे न, पले क्या होता है, ड्रामे को भी कहते हैं, पले, और खेलने को भी कहते है, एग्री और बचे, गुड, अलफा, अलफा के क्या मतलब होता है, दो मतलब बताओ कोई से, अलफा और वो एट्टि वो गया, मैं नाउन और वर्ब कहरा हूँ, अगर किसी और के लिए यूज रहे है, वो एट्टि प्रपरटी होगी, अलफा वो तो फिर प्रपरटी होगी होगी, बात क्यों जैसे प्ले, जो या नाउन भी है, और वर्बी यह, इस तरह की बात कह र वर्ब और नाउन में clear distinction थी, यहां पर sense dissemination है, sense का मतलब किया है, कि जो word हम यूज कर रहे हैं, कि किस sense में कर रहे हैं, कि क्या वो animal के लिए कर रहे हैं, और यहां पर लिखा भी है, कि यह भी again dictionary से उठा है, dog animal भी है, और dog as a very detestable person, detestable person का मतलब होता है, detestable का क्या मतलब होगा गंदा आदमी, गंदा आदमी वैसे ना, ठीक है, तो यह इसलिए हाँ से भी use होता है, तो एक ही word है, multiple senses में use हो रहे हैं, इसके लिए word जो use हम करते हैं, उसे कहते हैं, last में गुजर गया है, word sense disambiguation, word sense disambiguation, कि disambiguation का मतलब होता है solve करना, और word sense का मतलब क्या हुआ है, कि कि sense में word use हो रहा है, उसे understand करना, word sense disambiguation, last slide में गुजरा है, disambiguation का मतलब है ambiguity को remove करना, यहीं से हमने शुरू किया था, disambiguation, ambiguity जो है, उसे remove करो, और word sense, जो word है, उसके sense की ambiguity remove की जा, ठीक है, यह हमारे पास आ गया, और इसी तरह फिर यह research और grant उसका दिया हुआ है, जी, अच lexical analysis के अंदर एक और problem यहाता है, कि रुजाना की बुनियाद पर नए word use होते है, जैसे for example, कुछ की example जो मुझे मिली, although यह भी slides पुरानी है, पहला मैंने यहां पे कहा है justify, अगर मैं आप से कहता हूँ justify बोलें word, तो 90% लोग क्या कहेंगे, justify से मुराद क्या होता है, Microsoft word का justify justify है, जो computer पर बैठता है, at least कुछ लोग agree करेंगे, जो word पर काम करते है, justify, वो कहेगा, अच्छा मैंने text जो लिखा है उसको सीधा कर दो, होता है justify का मतलब, ऐसे हो गया, अच्छा, इसी तरह और यहां पर कौन से, xerox, xerox, क्या मतलब होता है xerox का, xerox का, xerox का मतलब वै यह बहुत अच्छे है, यह एच्पी के, उन लोगों ने जो printer काफी पहरे जब मतासिर करा है, तो उन्होंने का यह जो xerox का पी बनाता है, हलाएंक उसका मतलब xerox का मतलब यह नहीं था exact copy, तो लोगों ने word यूज कर दिया, xerox का पी है, अगर मैं को यह दो भाई बैठे एक दूसरे की xerox copy है, तो यह printer आली copy नहीं यह word use होना शुरू हो गया, agreed ऐसी है ना, अच्छे इसी तरह digital trace, यह आजकल word use हो रहा है, digital trace क्या होता है, यह नहीं सुना है, मुश्किल लावद है, आप सब भी आजकल digitally traced है है, हम सब, क्यों, ID card में कौन सी user हो रही है, digital trace का trace का मतलब क्या होता है, आपको trace करना, digital trace का मतलब क्या है, digital तरीके से trace करना, आप अभी सारे IO तो आपकी SIM होना है, digitally अगर आपको क्यों पकड़ना चाहिए, पकड़ सकता है, उसके इलावा क्या है, social media सबसे बड़ा है, facebook आप देख लोगे, आपकी सारी information है, ऐसी है, अभी कुछ लोग अब तो नहीं, लेकिन मैं चलें कहीं मैंने जाना है, लेट से कोई मुझे मुझे दावत करता है, नुवान साब कहते हैं, आपको खाना खिलाता है, मुझे इनके घर का नहीं बता, तो मैं क्या करूँगा, गूगल मैप में address डाल दूँगा, सारा उनके पार record ह अगर उसमान साब कहां फिरते रहें, तो ये डिजिल ट्रेसिंग है, ऐसी है, अगला बरा interesting है हमारे लिए, जो आप में से कई लोग, मैं भी करता हूं, बहुत करता हूं अभी भी, पढ़ें जरा क्या word है, करते हैं हम, ऐसी है ना, कई meeting उने ऐसे होता है कि बंदा फसा होता निकल निकल निसकता, तो खुद ही message कर देते हैं कि यार, जरा message करना, वो message करते हैं, हम गहते हैं, फोन आगए, चल भी काका निकल गए, इसके लिए communifaking का word यूज होता है, communifaking, communicate करें लेकिन fake communication, तो ये वैसे, ये मैं बताना करें चाहरा हूं, कुछ मुझे मिलेते हैं, ता होता है ना, आप मेंसे देखें, हम सारे वैसे तो कोई हम कोई ऐसा काम नहीं कर रहे हैं, ऐसे हैं ना, शायद एक दो बन्दे जो बिचारे यूईटी की खिदमत करें, उनको मैं जानता हूं, जिन्हों नेट शेट और ये चीज़ें करनी होंगी, बाकि हम कोंसा ऐसा काम कर हैं, लेकिन अभी मैंना दस दफ़ा देखूँगा कि शायद मॉबाइल बज़े, ऐसे होता है ना, आप मेंसे भी कईयों को मैं जानता भी हूं personally, वो यह करेंगे अच्छा है, वैसे मॉबाइल देख लेंगे, चाहे उस पर कुछ भी ना आया हो, लेकिन हमें आदत है, फंक कोई मसला नहीं, कोई ऐसे वर्ट सुनी हूं है, जो इधर एट किये जा सके है, सल्फी, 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 हेलिकॉप्टर शॉट, बिल्कुल ऐसे है, and so on, ठीक है ना, तो अगेन, अब प्रॉब्लम क्या है, डिक्षिनरी रोस की बेस पे चेंज हो रही है, यही मतलब है इसका, तो इस वजए से जो अपडेट करना पड़ेगा, ठीक हो गया, जैसे अब हेलिकॉप्टर के बात करें, और अगर बंदा क्रिकिट देखता होगा, तो उसके जहन में पहले ना, धूनी आएगा, as compared to असल हेलिकॉप्टर के, ऐसे ही है, तो यही बस बता इन्हें निकेस, इन्हें निकेस, अच्छा, अभी हमने कौन-कौन से स्टेजिस देख ली, मैं फिर रिपीट करता हूँ, हमने 8 स्टेजिस बोली थी, और उसमें से हमने 3 देख ली, अब आगे 4 पे, जो आटोमेटर के अंदर, CFG, Context Sensitive Language, Turing Machine, में काफी चीज़ों में यू इन्हेमेटिकली करेक्ट होना, ठीक है, यहाँ पर वी ग्जेंपल बताईए है, कि Syntax Processing Stage क्या करती है, Structure Detection करती है, जैसे अगर मैं आपसे को यह एक सेंटेंस के आप Parts P Tag बताओ, तो That Can Be Noun Phrase या Verb Phrase, एक सेंटेंस जो है जुमला, उसमें क्या होता है, कोई इसे ही है, जैसे for example, अली बात सुनें, यह संटेंस है जिसमें subject है, अगरीट ऐसा ही है, बाहर चले जो, यह वर्ब है, इसी तरह adjective ही हो सकता है, adjective क्या हो सकता है, क्या से तो माशालोः, adjective हो गया, इससे तरह इड़ब सोन, काफी सारी चीज नहीं किसी है, इन एनी करती है, इ इस subject में क्या लिखा हुआ है? I लिखा हुआ है. verb phrase में verb और फिर noun phrase हो सकता है. like mangoes. यह example मैंने किशीज की दिए है, यह context free grammar है basically. उसको मैंने diagram में दिखाया हुआ है. context free grammar है, उसको मैंने दिखाया हुआ है. context free grammar last time भी मैंने define की थी, अभी में एक दिखाया रिपीट कर देता हूँ, को student ने question किया था जब वहाँ से उठे थे, कि यह master's का course है, तो यह मैं थोड़ा साना back forth चलाऊंगा. यानि कि मैं रिपीट कर देता हूँ, कि यह नहीं होगा, कि theory of automata बस मैं तरतीब से रटना चलाऊंगा, क्योंकि वो ना मुझे इतनी effort करने की जरूरत है, और ना वो कि शायद आपके लिए इतनी ज़्यादा out breaking होगी, कि मैं बहुत detail में दुबारा ना हर चीज समझाना शुरू कर दूँ, तो मैं यह करूँगा कि CFG जैसे book में मैं रहाँ कोई 15 या 16 चेप्टर है, तो मैंने हलका सा last time का, और वो है यही चीज़ है ना, लेकिं स्टिल मैं कुछ न कुछ आपको slides देता जाओंगा वह पढ़ते रहेंगे, make sense, ठीक है, इन्हें निके सब इस topic पर आते हैं, अब हमने क्या देखना है, क्यार यह तो syntax tree तो बन गया, अब question हमारा क्या था, problem कहां पर आते हैं, यही है न, हम यही देख रहे हैं न, कि कोई भी हम चीज़ देखते हैं, phonetics हमने कहा जी phoneme बनाना न, morphology morpheme बनाना, agreed, फिर हमने कहा देखा क्यों मुश्किल है, morphology जो है वो क्यों मुश्किल है, phonetics क्यों मुश्किल है, lexical analysis क्यों मुश्किल है, अब यह क्यों मुश्किल है, क्या reason होगी क्यों मुश्किल होगा, यह आप में से कोई अच्छे बचे बैठे होंगे जिन्होंने theory of automata अच्छी पढ़ी होगी वो बताओ थोड़ा, ambiguity क्या होती थी theory of automata में, 2020 में किसी ने किये BSE, जो बैठे है आप में से, बही 2020 वाले, बैठे तो होंगे, कहीं से भी यार, UT कोई वो थोड़ी है, आप beauty, पढ़े है न 2020 में, तो आप तो fresh होने चाहिए यार, compiler पढ़ा होगोस के बाद, पढ़ा होना, पढ़ी मसा ने, अच्छा यह बताएं, यह आई like mangoes जो है, ठीक है न, कर दिये तो शाद नहीं है, अगर मैंने पास एक, यह चलिए यह लिखी हो, यह लिखी हो, यह grammar ना context free भी छोड़ दे, एक subject है, noun phrase में मैं कहता हूँ, अच्छा एक यह grammar लिखी हो, इसको आप इस तरह लिख सकते हो खुदी, देखें दुबार बतातो, एक यह grammar लिखी है, इसको कैसे लिखेंगे, sentence is equal to, यह सबको समझाती है, कोई बंदा या बंदी जिसको ना समझाती हो, सबको समझाती है, agreed, fair enough, ताकि भी समझ आ रही है आपके बात, ऐसे है न, जी, आ रही है समझ, यह तो उंगली ठकना शुरू होगी है, यह मैंने न, क्या लिखा है, CFG लिखी है, context-free grammar, for this syntax tree, context-free grammar कुछ भी नहीं है, उसमें दो चीज़ें होती है, terminals and non-terminals, terminals का मतलब होता है, जो चीज़ें खतम होजएं, आगे तूटी ना जा सके हैं, इसी है, terminals का क्या मतलब होता है, जो खतम होजएं, non-terminals के होते हैं, जो आगे break हो सकती है, यह बाश समझ आती है, mango जो यह से आगे कहीं जा रहे हैं, नहीं जा रहे हैं, वो terminal है, like, I, यह सब terminal है, clear होगी वाली बात भी, चलें कानी खतम होगी, अच्छा, अब मैंने यहाँ पर यह लिखा, कि एक यह तरीका है, और यह I like mangoes बनाने का, ऐसी है ना, अब इस तरीके से भी I like mangoes बना सकते हैं, आप लोग, इस grammar के तरूफ, यह मैं कहता हूँ, यह है, cfg1, यह grammar1, g1, और यह मैं कहता हूँ, grammar2, इन रूल्स के तहट यह बनाया जा सकता है, I like mangoes, अगर इसमें थोड़ा से यह आइट कर दें, यह वाली चीज़, let's say, वर्जिन, लाइक, और एनपी जो है, mangoes, बनाया जा सकता है, बनाया जा सकता है, ठीक हो गया, अच्छा, आप computer को क्या मसला हैगा, आप computer confused होगा, कौन सी grammar सही है, इसे कहता है ambiguity, कि एक काम को करने के दो तरीके हो, इसे कहता है ambiguity, एक री डिपा समझाती है, तो syntax के अंदर भी सबसे बड़ा मसला क्या हैगा, ambiguity, तो इसका मतलब क्या है, कि यह जो syntax tree है, जो चाहिए वो cfg के through कर रहे हो, csv के through कर रहे हो, किसी भी machine के through कर रहे हो, it can be ambiguous, यहां तक clear, अच्छा जी, चलने जी, अब यह थोड़ सा पने क्या है इसको, खुद ही समझा आजएगा अभी, जो मैं कह रहा था, अच्छा देखो, मैं न प्रॉब्लम दुबारा रिफ्रेस करता हूँ, वरना आप confused ही होगे, हम करना क्या चाह रहे है, कि जो हमारे पास sentence है, उसका एक syntax tree बनने, ऐसे है ना, या reverse भी true है, कि एक set of rules के through, एक tree बना रहे हूँ, ऐसे है यह ना, अब मैं रुबारा कहता हूँ, कि यह जो sentence लिखा हूँ, इसका क्या एक ही syntax tree बनेगा, या multiple बन सकते हैं, अगर multiple बन सकते हैं, तो यह ambiguous है, single बन सकता है, तो ambiguous नहीं है, बस, multiple बन सकते हैं, न कैसे, जैसे, यहाँ पर लिखा है, the old man and woman, इसी statement को ले ले लेते हैं, the old man and woman, इसका मतलब क्या होगा, सारे मर्द बुजर्ग, मर्द यह दिए बुड़े, और ओरतें कोई भी हो, यही मतलब बनेगा, या यह बनेगा, कि सिर्फ बुड़े और बन्दे थे बुड़ी औरतें, दोनों बन सकते हैं, एग्रिट ऐसी हैं, आप यह कह रहे हो सकते हैं, मैं कह रहो नहीं, बुड़े ही और तो बुड़े ही मर्द है, दोनों ऐसे हो, ऐसे हैं, दोनों सकते हैं, तो यह ही ambiguity है, ठीक हो गया, अच्छा जी, चले आगे चले जाते हैं, वर्ट टेकन टू सेफ लोकेशन, ओल्ड मैं और वुमें, वर्सिस ओल्ड मैं एंड वुमें, तो इसका मतलब कहा है, कि दोनों बुड़े होने चाहिए, इसी तरह ओल्ड मैं और सारी ओरते हैं, ठीक है, जो यहां पर बात कर रही है, अच्छा जी, नो स्मोकिंग एरियाज विल अलाओ, हुकाज इंसाइड, अब इसका क्या मतलब है, किसी ओके याद आगए, शीशा याद आगए होगा, जी, हाँ, इसका मतलब क्या है, एक तो यह है कि नो, और बाकी यह है कि स्मोकिंग एरियाज विल अलाओ, हुकाज इंसाइड, ऐसे है न, कि कोई भी ऐसा एरिया जो स्मोकिंग एरिया है, लेकिन वो हुका नहीं अलाओ कर रहा, यह भी मतलब हो सकता है कि नहीं, अग्रीट, दूसरा किया है, यह खटे हो गया, ऐसे है, आप बलकुल आइसे, तो भी हो गया, ठीक हो गया, अविंग सदेट जो वर्ड बाउंडरी है, वो डिर्कली प्रपोशिशनल होगी, सिंटेक्स ट्री कही न, यह डिर्कली चनेक्टेट होगी, प्रपोशिशनल होगी, ठीक है, बस समझा रही है, बहुर तो जादा नहीं हो रहे है, थोड़ा यह है, जादा लंबा नहीं है, लेकिन असान है, तो मैं चारों चल जाए है, इन एन एनिकेस, अच्छा, इसी तरह प्रपोशिशन, प्रपोशिशन फ्रेज़ अटेच्मेंट, यह पढ़ें, जादा आई साथ बॉय विद द टेलिस्कोप, प्रपोशिशन क्या होती है, पहली चीज, फिर मैं एक्स्पिन कर देता हूँ, प्रपोशिशन होती है, जो चीज़ें जोडते हैं, जैसे, बॉय विद द टेलिस्कोप होगा ना कि बॉय के साथ होगा, परसन सिटिंग ओन द चेर होगा, ऐसी है, या परसन सिटिंग इन द चेर होगा, इन होता है ओन होता है परसन सिटिंग, आप इन नहीं या ओन है, एक मिठे नहीं नहीं ओन है, यार आपसे पूछा है, थोटा जगाने तो देगा, कोई मोखा तो दो होता कि मैं बोलूगा तो जागेंगे लोग यार बिटे पता है, इसे लिए पूछ रहा हूँ, मुझी पता है, इन एनी केस, प्रेपोजिशन का खेर यह था, प्रेपोजिशन का मतलब क्या है, कनेक्टिंग करने के लिए ना वर्ट का, अचा अब यहां पर देखते हैं, आप इसका क्या मतलब हाएगा, फॉरण, आईशा ना टैलिסकोब में से बच्चा देखा, यही मतलब कहा हूँ, वही मैं कहारा हूँ, मेरे लिए से यहां मतलब, लेकिन कुछ यह भी एका सकते है, ना से बच्चाोब भी कहना है, हुझना क्यों नीं हसते क्यों है, हम यहां से, अभी हमारा ट्रिप हा भच्च से झालिसकोब लि आप बताया, आप बच्छा आप देख सकते हैं, पहाड को देख सकते हैं विद टेलिस्कोप, आप तो यह ना कि विद टेलिस्कोप के अंदर से देखना है ना, ऐसा ही है, अच्छा जी, I saw the boy with the pony tail, हाँ, आप पोनी टेल पकड़ी तो नहीं होगी ना, पकड़ी नहीं होगी ना, समझारी ही बात क्या करें, कि देखें, I saw the boy, syntax tree पे अब आवो, वो तीनो एक ही है, यहाँ पे tree बनागा ना, syntax tree, I saw the boy, A की ही है तीनो गा, आगे कानी चेंज है, with pony tail का मतलब क्या है, कि ऐसी property जो उपर attach है, with telescope का मतलब क्या है, कि उसने उठाई हुई है, और with mountain, जिसके अंदर से देख रहे हैं, तो यह syntax के problem है, कि grammar rule कैसे चाह रहे होंगे, इन सबकी जो grammar backend पे बनेगी वो different होगी, ठीक है जी? और भी काफी example दो सकते हैं, थोड़ा सा तेज ही चलें, इन में कौन सा काम गया, चलें इसको, यह वो example देख पढ़िए अगर मैं इसमें काम की चीज़ पर आता हूँ, इसमें एक figure मैंने कहां डाली थी, कहां डाली थी, चलें यह थोड़ा सी figure उपर नीच होगी है, slides के लेगे चलें कोई मसना है, यहां पर मैं explain करता हूँ, क्योंकि एक important phenomenon है, इसका न, morphology का भी और इसका, grammar में भी और वैसे English में भी होता है, garden pathing, सुना यह word, garden pathing sentence, garden pathing sentence, यह basically इसको कहते हैं, एक और word भी होता है, यह इस तरह समय लें, कि जब आप पढ़ना शुरू करते हैं तो आप कहते हैं, मैं बड़ा अच्छी grammar बना रहा हूँ, यह मेरा sentence हो बिल्कुल ठीक है, लेकिन आगे जाके आगे जाके जैसे आप data load करते जाते हो, वो dead end पर चला जाता है, grammar collapse कर जाती है, ठीक होगा, first example, इसकी कुछ example हम यहां पर देख लेते हैं, जैसे the old man the boat, इसका कोई मतलब समझ आता है, लेकिन अगर आप इससे जब बनाएंगे, तो इसका tree कैसा बनेगा, वो आगे देख लेते हैं, पहले फिर वापस आते है, sentence, noun phrase, verb phrase, the old man, ठीक है न, तो यह बिलकुल हमारे पास सही है, इस ती दना, अगर इसकी grammatically देखें, तो subject का noun phrase और verb phrase, और यह यहां पर आके तूट रहा है, right side develop, देखते हैं, वो जाद अच्छा है, sentence, noun phrase, verb phrase, the old man, the boat, अच्छा, आप यहां पर दो चीज़े हो रही है, दुबारा असान करते हैं, तो बिलकुल असान, इसका मतलब कहा है कि ऐसे sentences, जिनका syntax tree बन जाएगा, मानी नहीं होंगे उनके, और अब आपको बढ़ा असान समझ भी बात है, उपर से घुजर गी, ठीक हो गया, अच्छा, अब इसको मैं एक मिन्ट में दोबर जोड़ देता हूँ, देखो, जो चीज़ भी इहां मैं बोर रहा हूँ, उसके steps है, पहला step है, phonetic, उसकी audio सही होनी चाहिए, एगरी करते हो, सुननो उसरा गोर से, दूसर इसको मानी नहीं वो सिमेंटी कभी आएगा, चौत्या क्या चीज़ है, वो grammatically सही होना चाहिए, ऐसी है, अब हम जाना ही लगे है कि भी grammar ठीक भी होना तो मानी नहीं होंगे, होता ना, बासकत क्या होता है, कि grammar ठीक है लेकिन उसके मानी नहीं है, ऐसी है, जैसे मैं क्या कहत हो, यहाँ पर मैंने विसे बताया है, और कौन से हो सकते हैं, जिनके sentence बिल्कुर ठीक है, मानी कोई नहीं है, जैसे आपने programming में पढ़ा है, 2 divided by 0, 2 divided by 0, यह क्या है, syntax wise ठीक है नहीं है, असूलों के लिहाँ से, grammar के लिहाँ से, आप किसी भी number को किसी से भी define, divide कर सकते हो, grammar wise, syntax wise it is a true statement, मसला कहाँ पर है, मानी में, मानी में, semantics के, ठीक हो क्या, और को example, real life में, बहुत सारी हो सकते हैं, कौन से ही बताया है, कोई sentence बताया है, जो grammar में ठीक हो, मानी नहीं हो, go there, यह ठीक हो क्या, go there, वहाँ जाओ, नहीं, clear होन और चीज है, TV देखो, चौने आइस तरहें कहले, TV has some water in it, TV has some water in it, बिल्कु ठीक है, syntax wise ठीक है, लेगन पानी उसमें नहीं होगा, ऐसे है, और को example है, दो-तीन तो देदे यार, जागो, example दे यार, ऐसे हवाई नहीं, example दे, इडियम यह part of lexical के है, इडियम तो एक lexical के अंदर है न, यहाँ पर आपड़े हो, जहाँ पर combination of words आगे है, ऐसे है न, इडियम क्या चीज़ होती है, words की base पर, इडियम की example देना, इडियम कौन सा इडियम, नहीं नहीं, अच्छा उससे आप कह रहे हैं, जैसे आप कहते हैं, जैसा देज, वैसा भेज, ऐसे है, यह वो है कि जिसके grammar भी ठीक है, मानी भी है, agreed, हम यह बात करे हैं कि जिसके मानी हो ही न, जैसे, sorry, लेकर मेरे जहन में वजीब सी आरी लेकर मैं बोल देता हूँ, girl with a beard, girl with a beard, ठीक है, sense नहीं बनती है, ऐसी है, man with a veil, ठीक हो गया, sense बनती है, sentence तो है, लेकिन होता नहीं है न, इसा, चोड़, चलें, जो भी है, हाँ, तो ऐसे ही है, तो यही problem है न, भाई, चीक है, आज Sunday है, तो क्या ही है, चीक है, बस ही है, तो फिर यही है, इसका example ही है, लेकिन, लेकिन, स्टिल, मैं दोबरे repeat करता हूँ, कि ऐसे word होने चाहिए, जिनका semantic मानी ना हो, syntax ठीक हो, semantic मानी ना हो, हाँ, संडे जो है, चेक करना पड़ेगा, ना compare करना पड़ेगा, ठीक है, इसी तनकी example आप सोच सकते हो, खुद सोच लीजेगा पर, लेकिन, मैं दोबरे ग्जेंपल दे दी हैं आपको, बाकि फिर मैं भी paper बनाऊँगा, मैं भी सोचूँगा, आभी जा सोचेगा, food of thought है आपके लिए भी, ठीक है, लेकिं स्टील यही दो एक्जेंपल है, जो मैंने बोल दी है, ठीक है, आगे चलता है, यह थोड़ा सा ना orders खराब हो गया, अच्छा, syntax अब हमारे पास हो गया, अब syntax के पाद आखरी चीज बच गी है, semantics के अंदर काफी सारी चीज हैं हो सकती है लेकिन स्टार्ट हम इन तीन चीज़ों से ही करते है, semantics का मतलब के है, I saw the boy with a ponytail, अच्छा, अब यहाँ पे semantics से हम फोरण अंदाजा लगा सकते है, ponytail का मतलब, जैसे हमने पहले बात की थी, कि I saw the boy with a, with a telescope, ठीक है, इसी तरह with a ponytail, तो अगर हमारे पास ponytail है, तो इसका मतलब क है, कि ponytail cannot be an instrument of seeing, जो telescope है, उसे आप कुछीज देखते थे, जबकि ponytail जो है, वो नहीं हो सकता, तो semantic का एक मानी है, मतलब इसके, किक हो गया, दूसरा लिखा है, pragmatic, अभी आगे भी आएगा, लेकिन pragmatic का मतलब की, हाँ से क्या समझाता है, पढ़ें ज़रा क्या मतलब समझाता है, pragmatic का वैसे मतलब होता है, user intention, कि कोई चीज कही जाए ना, तो user intention क्या होगी, user intention, कोई भी आप text बोलते हो, या लिखते हो, तो उसमें intention क्या है, अमोमी तोर पे जैसे, लेट से, आप मेंसे कोई शोर मचाई जा रहा है, ठीक है, लेट से, तो मैं उसे क्या कहूंगा, मैं कहूं इसे होता है, user intention, यही होती है, ठीक है, या मैं कहता हूँ, अपने role number बताओ, तीन बचे या बच्चीया बैठी है, बातें कह रही है, तो मैं कहता हूँ, रोल number बताओ, बताएंगी, वो फोरन कहेंगे, तो fail कर देगा, ऐसे है, तो यह होती है, pragmatic, कि जो text है, उसमें user intention क्या ह है, clear होगी वाली बात भी, अभी examples भी आ जाते है, discourse, discourse भी असान है, discourse का मतलब यह होता है, my name is उसमान, I am teaching you class, ठीक है, अब इसमें आई कोन है, उसमान, यह discourse होता है, combination of sentences, ठीक है, discourse का मतलब क्या होता है, discourse analysis भी से कहते हैं, कि जब multiple sentences हो, तो वापस में combine कैसे होता है, यह discourse कहत हैं से, ठीक है, ठीक है, जैसे मैं कहता हूँ कि my name is उसमान, I am teaching साकिप, he is very good in studies, तो अब ही कोन है, उसमान यह साकिप, ठीक है, तो यह discourse है, यह तो असान example आगी नहीं, लेकिन confusion हो सकती है, ठीक है, तो ही जो है, in any cases, sorry, नहीं नहीं देखे, मैं फिर repeat करता हूँ, देखो, solve अगर मैं पढ़ाता हूँ वह होती है, computational linguistics, अभी हम इसे जोड़े है, NLP के साथ, और plus theory of computation में, जिसमें हम complexity define कर रहे हैं, मैं कुछ को solve कर रहा हूँगा, इनमें से, कुछ को मैं solve कर रहा हूँगा, जैसे next time, जो है, मैं regular expression के थूरू बता हूँगा, कि words कैसे बनते हैं, यह स समझा रही है, अभी सिफिये मैं बता रहा हूँ कि यार, आटो मैटा का कोई course पढ़ें, तो उसके अंदर, let's say, अगर NLP application है, तो उसमें क्या complexity क्या है, ठीक है, जैसे for example, आपकी book के काफी सारे chapter ambiguity के उपर है, और वो हमने फिर cover किये ना, कि उसमें क्या ambiguity हो सकती है, ambiguity क्या हो सकती है, syntax में हो सकती है, lexical में हो सकती है, यही तो सारी तक्रीड कर रहा हूँ, जी, यह यह बता रहे हैं, यह बता रहे हैं, देखें, मैंने यह तो बोला था, कि जब आप किसी चीज़ को solve करते हो, तो कुछ ऐसी चीज़ें जो grammar वारा solve कर रहा देते हैं, जो theory of automata भी है, लेकिन theory of automata की जो boundary थी न वो खतम हो जाती है syntax के उपर जा के, वो outside जाती ही नहीं है, outside जाने के लिए आपको high level knowledge चाहिए, और high level knowledge को define करना है, वो तीन definition है, semantic, pragmatics or discourse, यह पता चलेगा तो natural language के problem solve होंगा, यह बात कई तफ़ा बोल चुका हूँ, मेरा खाल है 90% को पता हो नीच अच्छे जो बोह रहा हूँ, अच्छे यह बता चुकों, अच्छे जी, semantics के उपर आ जाते हैं थोड़ा सा, semantic को present करने का अब तरीका क्या होता है, थोड़ा सा पहले यह बता हो है, सबसे इसमें जो मशूर चीज है उसे कहते है predicate knowledge, predicates, जैसे हमारे पास math है, जैसे हमारे different formalism है, एक कोड है उसे कहते है, predicate knowledge कह लें, या analysis कह लें, predicates, AI में यह भी पढ़े होंगे आपने, predicates क्या होते हैं हमारे पास, पता है? बिलकुल ऐसे है, कि कोई statement true या false हो सकती है, ऐसे है न, जैसे for example, भाई का नाम क्या है? हसन, यह मैंने लिए capable, और पीशे assumption यह है कि हसन के बारे में पूछ रहे है, capable true या false, ठीक है? तो basically चलों और सान करता हूँ, predicate जो है, relationship between two entities है, कि कोई entity जो है, वो क्या हो सकती है, हाँ या ना, ठीक हो गया? इसको लिखने के लिए जो तरीका उसे कहते है, predicate calculus भी कहते है, इसके लिए word you न, predicate, मैंने आपर knowledge लिख दिया है, वैसे predicate calculus भी कहते है, ठीक है? वैसे अभी book के अंदर था, तो मैंने ऐसी slides में जाने दिया, लेकिन simple अफ्जों में यह है, semantics का मतलब किया है, चीजों को compare करना, और फिर true या false की base में बताना, ठीक है? अच्छा जी, यहाँ पर अब example दिये, john gave a book to Mary, इसका मतलब क्या है, जी, john जो है, ठीक है, sorry, इस तरह कर लें, sorry, इसको बताने मिटाएंगे कैसे, ऐसे कर लें, book, john, comma, Mary, ठीक है, दो entities है, john और Mary, relationship क्या है, book का, ठीक है, उस्मान और let's say भाई है, आपका नाम क्या है, एसन, उस्मान और एसन है, relationship क्या है, student, teacher या, मैं अगर हूँ तो teacher, भाई की तरफ से है तो student, पहला अगर ये लिखेंगे इनका, तो student होंगे, मेरा पहला लिखेंगे तो teacher होगा, समझा रही है, यह predicate logic ह होती है, predicate calculus भी कहते है, यही मैं काफी इस पर पढ़ाया जाता है, in any case, again challenge क्या है, ambiguity in semantic role labeling, जैसे मैंने का उस्मान और एसन, अगर पहले एसन लिखा हूँ है, तो relationship should be student, पहले उस्मान लिखा है, तो relationship should be teacher, ठीक है, तो यह semantic labeling है, अभी रफ सही बताते हैं, आगे चलते हैं, इसको conclude कर लेता है, pragmatics का, यह इसकी बढ़े इच्छी एक example है, pragmatics को समझाने के लिए, वैसा, मैंने भी, थोड़ देफिनेशन धूंडी थी नोट से तो दो मुझे मिली है pragmatics की, एक user intention है और एक word knowledge है, ठीक है, user intention का मतलब का क्या होता है कि जो आप चीज़ कह रहे हो, उसमें आप कहना क्या चाह रहे हो, जैसे यह जो statement लिखे में बड़े सान लफजों में कहता हूँ, कि लेटसे मैं पाकिसान में तो नहीं लेगे, लेटसे मैं कराची गया सहर करने, वहां पे मुझे कमरा मिला साथवे फ्लोर पे, है कि लेटसे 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 में सारा निचे अतरक आया, तो मैंने आके मुझे याद है, यहाद जूता ऑपर ही बूला है और मैंगा जूता thatई छोड़कर नहीं सकता था, मैंने कि-सी एफ्यवे बहरे को बिलाया है वेटर बेर बहरे अंब और गया, जूता बढ़े हैं क ले ओ ना, use intention का मतलब के है, वो देख के उसने का जी पढ़े हैं, परिशान नहों, ठीक है, तो ये है pragmatic, ऐसे है ना, जैसे बाप के अगर बात करें, मैं जो बर्दी तक्रीर करता रहा हूँ, आपकी main pragmatic क्या है इस पूरे course में, नमबर वन, नमबर टू, fail कर दें अगर आपको knowledge gain करा दें, suit करेंगा, नहीं करेंगा, तो ये दो-तीन intentions है, combination of intentions है, agree, agree, अच्छा, दूसरे word knowledge, example तो मैंने गंदी लिखे लेगें, चलें word knowledge, ये भी मैं net से उठाई है, क्योंकि मुझे और समझ नहीं आ रही थी, ये इसलिए ल exact नहीं हो, जिसका मानी है, जैसे कारगल का इसलिए लिखा है, कौन जीता था जंग, हमसे कहेंगे, हम जीते थे, वो कहते हैं, वो जीते थे, agreed ऐसे हैं, agreed ऐसे है कि नहीं, तो इस तरह का word knowledge, जो exact knowledge नहीं, अगर exact है तो तो काम ही खत्म हो गया, वो तो simple google पर सर्च करेंग, exact आ जाएगा, लेकिन ऐसा जो user के perspective से हो, वो है word knowledge, तो pragmatic की डोई definition है, user intention, वो clear है, दूसरी word knowledge जो, जिस पे कोई वो नहीं, consensus नहीं, exact नहीं हो, ठीक है, जी आखरी चीज़ देखेंगे, तो इसलिए उलाई नहीं डालता है, we pragmatic है, इसलिए तो चलते हैं वो, आप यहाँ पे google बैटके देखें, super star of cricket आप लिख दें, अफरीदी आजाएगा, इंडिया में जाके लिखेंगे, दुनिया आजाएगा, जो दुबई का player होगा, वो आजाएगा, फुटबालर आजाएगा, अगर cricket नहीं होती तो कोई भी नहीं आएगा, फिर वो जो भी अच्छा question हैंगा इन सोच लेते answer, logically क्या होगा, इन्होंने का जी कि यहाँ पर हम लिखते है, super star of cricket, अफरीदी आजाएगा, लेट से, आज कल बाबार आजा मत होगा वैसे, लेकर लेट से, इंडिया में लिखते है, super star of cricket, कोली आजाएगा, दुबई में लिखेंगे क्या आएगा, जिसका search क अगर इंडियन जादा कर रहे हैं, तो वो दूनी का बता देंगे या जो भी था, पाकिस्तानी अगर जादा करते हैं, इस तरह की searching वो उसको कर देते हैं, यही pragmatic है, ऐसे है ना, success story यही बनेगी ना, कि जो user जिसको जादा search कर रहे हैं, Google ने तो अपना धंदा चलाना है, तो अब इसको बता नहीं, NLP में कैसे explain करेंगे, यह बाब जून लीजेगा, क्योंकि इसका क्या answer होगा, बताएं, मुझे तो नहीं सबजा है question आपका, अगर आई भी तो उसमें NLP क्या करेगी, यह Automata क्या करेगी, वो उनका problem है, यार हमें क्या, Google थोड़ी बनाना है, NLP को तो इसकार एक्जेम्पल थी, कि Eliza से जब पूछा है, उसने का, जी मुझे दवाई दे ना कोई, उसने का, भाई, डॉक्टर को दिखा, मुझे माप कर, तो अगर हम भी यह कहेंगे, यह सहरत पाकिस्तान की क्या, इंडिया की क्या, तो हमारा भी वो चार एंजन कहेंगा, हम से ना बात परो, ना, ऐसी है ना, यहर वो हमारा फेल्ड नहीं है ना, भाई, मैं गूगल थोड़ी पढ़ा रहा हूँ बनाना, नहीं समझा ही, लेकिन इननी किसा आप कहना चाहते हैं, तो हम मुझे पता है कैसे करता है, लेकिन स्टिल वो हमारे relevant नहीं है, ठीक है, इनन मैं भी कर सकता हूँ, रेलिवेंट नहीं है, सोरी यार, क्या, जी बताएं यार, extra knowledge भी आजाएगा, थोड़ा बताते हैं, बताते हैं, जी, ठीक है बता, social dilemma आपने देखना है, यूट्यूब पर सर्च करना है, तो वह को बता देगा, ठीक है, काफी हो सकते हैं, लेकिन to the field मैं रहना चाह रहा हूँ, वन्ना infinite हो जाएगा, पर आप यह कहेंगे, कि आटो मैटर में पताने क्या क्या पड़ा आगे हैं सर्ना, तो हम तो उसी के लिए आख से कानी लगा देंगे, कुछ ना कुछ गुसा देंगे, इनने किस इस पर आज़ करते जाओ, सबसे common तो यह है, अब यहां पर कुछ और example भी देंगे हैं, जैसे father का बताया हूए, कि यह एक बच्रिस्चन स्कूल में पढ़ता है, वो बंक अगर करता है, तो वो फिर confused रहेगा कि कौन सा father नराज होगा, actual father या जो स्कूल का principal है, ठीक हो गया, तो यह कुछ example चले यह मेरा खाल में यहां पर खतम हो गया, यह खर मैं बतायी चुका हूँ, ठीक है, यह तक्रीमें समरी थी उसकी, अच्छा जी, ठीक हो गया, अब सको कैसे करेंगे, नहीं, sorry, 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 अच्छे इदर है, sorry, एक मिल दूसरा भी चला लोते हैं, lecture 1, 2, यह लखो लो, यह बस मैं 2-3 मिनिट में जल्दी से बस वो करवा रहा हूँ, नो, इसको चाहां से रहेंगे, अच्छे, sorry, PDF है यह, नो, PPT है, इस नहीं उता है, slide show में जाके कर लें, from beginning, thank you, sir, अच्छे, बस मैं जल्दी से बस quickly चला रहूँ, क्योंकि मैं बोल चुक हूँ, दो lectures भी हो चुके हैं, जल्दी से बस इसको देखते जाते हैं, यह text book में बता चुक हूँ, Daniel Cohen की और यह वाली है, मेरे पास यह पड़ा हूँ है second edition है, मेरे खाल में यह 1990 की परानी पड़ी है, तो जो भी market में पड़ा होगा, online भी मुझूद है, slides भी मैं आपको देना भी शुरू का रहा हूँ, theory का मैं बता चुका था कि theory का क्या मतलब होता है, programming का क्या होता है, क्या difference होता है, theory of computation इन पे भी मैंने शुरू में भी थवड़ा सा बता दिया था, आज भी बात होगी दुबारा, type of languages हम पहले बता चुके है, formal, informal, वो भी चीज होगी, उसके बात जी, English के language में क्या होता है, letter word sentences ये भी बोल चुके है, group of words आ गया, इसी तरह ये चीज़ें आप देखते जो होगे, alphabets का बताया था, computer language की examples आ आगी, strings क्या होती है, ठीक है न, ये सिफ मैं आपको material दे रहा हूँ, ताकि कुछ लोग ऐसे हैं आप में जो start late कर रहे हैं जो भी है, तो वह एक दफ़ा go through कर लिजीगा खुदी, क्योंकि हम कर चुके हैं, empty null string का बता दिया था, ठीक है, lambda, shemda, जो symbols पर बात हुई थी, words की बात हो गई थी, ठीक है इसी था न, agreed के नहीं, अच्छे इसी तरह, alphabets का आगे, ambiguity का बता दिया, फिर ये ambiguity वही grammar वाली यह आगी, और ये आज भी बोलिये, ये ambiguity की examples हैं कुछ, उसके बाद length of string simple यह के formula के कितने नंबर हैं उसमें, ये examples हैं उसकी, और इसी तरह ये कुछ grammar हमने बनाई भी थी, जो नहीं बनाई ये इस तरह कि रिवर्स वारा हैं इसके आजाएगा, ये कुछ examples है, ये palindrome की example है, उन्हीं को continue किया हूँ, ये आप देख लोगे खुदी, और फिर length of palindrome wire हैं इस तरह की चीज़े हैं, तो clean closure का फिर हो गया था, lexicographic order ये भी बता दिया था, याद है ये? बताया था कि नहीं? कितने कहते हैं नहीं बताया? बताया इसका मिलब याद, चीक हो गया, तो ये simple summary हमारे पास आगी, अच्छा इसी तरह ये भी आज भी अभी यहीं से शुरू किया था descriptive, recursive और ये चीज़ें भी देखेंगे दुबारा, लेकिन descriptive हमने last time भी की थी, उसी पर चलते हैं दुबारा, तो अब यहां पर लिखा भी है कि ये पढ़ने ज़रा एक दफा ना, पढ़ने मैं बस सिर गो थू करवाता हूं, बोलूंगा नहीं, ठीक है जी, odd का बता दिया, ठीक है, इसी तरह, ये कौन सा है, ये भी पढ़ लो जल्दी से, define कौन से है, लेक्स टू है, तो 01 के लिखा से पहले 00, फिर 01 and so on, तो ये फिर कुछ examples है, equal, integer, even, ठीक है, ये आप अपनी तोर पर बस practice कर लिजेगे, तो ये दो तीन chapter यही थी झाल